हेलो एवरीवन, कैसे हो सब? आज हम बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी बनाने जा रहे हैं। तो उसके लिए एक पैन ले लिया है नॉनस्टिक, उसमें थोड़ा ऑयल लिया है, सरसों का तेल रखा है मैंने दो चम्मच। तेल गरम होते ही हम टमाटर, दो टमाटर को आधा आधा कट करके इस तरह से रख देंगे। देखिए, और उसके साथ हम कुछ और चीज़ें भी रखेंगे। टमाटर को अच्छे से तेल में भूनना है। उसके साथ हम लहसुन की एक पूरी गुच्छी रख देंगे, उसे भी हम भून लेंगे इसके साथ। आजकल ये वाली चटनी बहुत ही फेमस है, यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे बहुत ही वायरल हो रही है। ये तो मैं सालों से बनाती हूँ, मेरा तरीका थोड़ा सा अलग है। इसके साथ मैंने सूखी लाल मिर्च भी भून ली है साथ में, और थोड़ा सा मैं यहाँ पे जीरा भी डालूँगी और नमक भी डालूँगी ताकि टमाटर वगैरह जल्दी से पक जाए और उसके छिलका अलग हो जाए। तो नमक डालने के बाद यहाँ पे मैं थोड़ा अलट पलट लूँगी इसको, ताकि चारों ओर से अच्छे से भून जाए सारी चीज़ें। मैं यहाँ पे ज़्यादा नहीं जलाती, ज़्यादा नहीं भूनती, क्योंकि उससे थोड़ा सा टेस्ट कड़वा हो जाता है। मैंने जीरा डाल दिया है, थोड़ी सी हींग डाल दी है, और टमाटर, मिर्ची और लहसुन को अच्छे से अलट पलट के भून लेंगे। तो सारी चीज़ें भूनने के बाद फिर आगे की प्रोसेस होगी। और यकीन मानिए ये चटनी बहुत ही अच्छी बनती है, बच्चों को ले बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको पसंद आती है। ऐसी चीज़ें मतलब ऐसे वो होती है कि हर कोई पसंद करता है। तो आप भी इस मेथड से ज़रूर बनाना एक बार। मेरी मेथड थोड़ी सी डिफरेंट है, सिंपल है बिल्कुल। तो सारी चीज़ें भूनने के बाद मैंने टमाटर की ये स्किन अलग कर ली थी और लहसुन को मैंने छील लिया था। बहुत इजीली छिल जाता है भूनने के बाद। और मिर्ची की जो डंठल थी उसको मैंने अलग कर लिया था। देखिए ये थोड़े से गर्म थे तभी मैंने उसकी स्किन निकाल ली थी। वैसे थोड़ी बहुत इसमें रह भी जाती है तो बाद में भी निकल जाती है जब इसको हम मैश करते हैं। तो यहाँ पे टमाटर अभी भी गर्म है तो मैं थोड़ी देर उसको ठंडा होने के बाद ही उसके मैश करूँगी। तो यहाँ पे स्किन निकल चुकी है, लहसुन निकाल लिया है बाहर, डंठल निकाल लिए मिर्ची के। तो अब ये जो मैशर होता है ना, पोटैटो मैशर, तो उससे मैं इसको मैश कर रही हूँ। तो अच्छे से मैश करेंगे। बाद में मैंने उसमें लहसुन जो इसको मैंने कूट कर डाला था, पीस के नहीं डाला था, और बारीक बारीक अनियन चॉप की थी उसको भी डाल दिया था।
और इसके साथ आपकी चॉइस है कि अगर आप रेड चिली कश्मीरी पाउडर भी डाल सकते हो, मैंने डाला था थोड़ा। अगर ऐसे भी खाना पसंद करते हो तो अंदर आपने चिली तो रखा ही है, रेड ड्राई चिली, ऊपर से थोड़ा सा धनिया डाल दिया है और थोड़ी देर उसको चलाने के बाद बहुत ही मज़ेदार यम्मी चटनी रेडी हो गई है हमारी। देखिए थोड़ी देर उसको अच्छे से भून लिया है ताकि जो पानी का हिस्सा है, मॉइस्चर है, वो सारा जल जाए और कलर अच्छा आ जाए। तो यहाँ पे चटनी रेडी है, उस पर धनिया डाल दिया। इस चटनी को आप एक महीने तक स्टोर भी कर सकते हो फ्रीज़ में और ऐसे भी खा सकते हो फ्रेशली। तो इसको मैंने बाद में कंटेनर में भर के स्टोर भी कर दिया था। तो मज़ेदार सी चटनी की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में बताना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब।